हेलो नमस्कार, आप लोग का फाइनल एग्जाम में स्वागत है। और यहाँ पर जो है UPCATET काउंसलिंग के बारे में जो है काफ़ी कमेंट्स आ रहे हैं कि UPCATET काउंसलिंग कब शुरू होगी सर, मतलब एक ही कमेंट बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। तो इसी पर मैं वीडियो लेकर आया हूँ, कुछ यहाँ पे इन्फॉर्मेशन है उसके बारे में। देखिए अभी तक जो है ऑफिशियली कोई अपडेट नहीं दी गई है, एक न्यूज़पेपर कटिंग है, उसी में जो दिया गया है, जो बांदा में आपकी प्रकाशित हुई थी उसी की बात की जाए, जो लोकल न्यूज़पेपर है उसमें। तो यहाँ पे क्यों देरी हो रही है उसके बारे में, न्यू काउंसलिंग डेट क्या होगी, एक्सपेक्टेशन क्या है कि मतलब आप किस समय तक हो सकती है, तो सभी चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे यहाँ पे पॉइंट वाइज। देखिए यहाँ पे जो आपकी कटिंग एक दिख रही है उसमें कहा गया कि बांदा के द्वारा जो ये न्यूज़पेपर जारी है उसमें है कुलपति प्रोफेसर जो है एस के सिन्हा ने बताया कि उत्तर प्रदेश संयुक्त कृषि एवं प्रौद्योगिकी के प्रवेश परीक्षा परिणाम जो है तीस जून को घोषित किया गया, जिसकी पूर्व निर्धारित काउंसलिंग तिथि तीन जुलाई को स्थगित करते। देखिए यहाँ पे उसको स्थगित कर दिया गया है, यानी इसको स्टॉप कर दिया गया, रोक दिया गया है कि अब काउंसलिंग जो है आपको तीन जुलाई को स्टार्ट नहीं होगी। अब है क्या कि सीबीएसई बोर्ड, सीबीएसई बोर्ड की बात की जा रही है, सीबीएसई की बोर्ड बात की जा रही है, ठीक है। अब उसके बाद कह रहा है कि आईसीएसई, आई सी एस, आईसीएसई, ठीक है, आईसीएसई बोर्ड, सीबीएसई और आईसीएसई बोर्ड के इंटरमीडिएट परीक्षा परिणाम परीक्षा आने के उपरांत की तिथि निर्धारित की जाएगी। यानी काउंसलिंग की जो डेट आएगी वो तब तक कुछ नहीं हो सकती जब तक आईसीएसई बोर्ड और सीबीएसई बोर्ड, इन दोनों का जो है क्या होगा, सीबीएसई बोर्ड और आईसीएसई बोर्ड का जब तक ट्वेल्थ का रिजल्ट नहीं आ जाएगा। इसकी सूचना अभ्यर्थी को जो है क्या है upcatetorganize.com पर आपको अपडेट करते रहना, चेक करते। अब यहाँ पर इनका रिजल्ट कब तक आएगा उसके बारे में भी हम बात करेंगे यहाँ पे। जैसे as per report CBSE class twelfth result 2022 will be the declare on 4 July, यानी 4 जुलाई को जो है किसका 10 का रिजल्ट आएगा। CBSE class twelfth by first week on July, यानी आपका जो है फर्स्ट वीक में ही, मतलब 10 तारीख के अंदर ही आपके जो है रिजल्ट आने की उम्मीद है किसकी, सीबीएसई बोर्ड की। However the official are rate release CBSE date on the release CBSE class tenth, मतलब ये चीज़ें जो है आपकी अपडेट हो जाएंगी, तो आप क्या कर सकते हैं, ऑफिशियल वेबसाइट पर चेक कर सकते हैं, ठीक है। रिजल्ट से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन रहेंगी एग्जैक्ट आपको चेक करना है ऑफिशियल वेबसाइट पर, ज़्यादातर जो है आपको ऑफिशियल ही चेक करना चाहिए, कोई भी चीज़ रहे, ठीक है। आगे कह रहा है as per the latest media report the CBSE result 2012 will be declare on by July 15 2000। अब देखिए यहाँ पे जो सीआईएससी आपका आईसीएसई जो बोर्ड है उसकी बात की जा रही है, आईसीएसई बोर्ड और आईएससी बोर्ड की बात की जा रही है। तो ये आपका कब होगा, ये आपका 15 जुलाई। Once declared student can check their ISC result 2022। तो आपका इसको भी जो है आप ऑफिशियली वेबसाइट पर चेक कर सकते हैं, दो दिन पहले ही आपका अपडेट किया गया है, ठीक है। तो इन चीज़ों को आप जो है अपनी वेबसाइट पर चेक कर सकते हैं।
कहाँ पर ये आईसीएसई बोर्ड और ये सीबीएसई बोर्ड, यानी अब जो UPCATET काउंसलिंग के लिए जो नई डेट आएगी वो तब तक नहीं हो सकती जब तक आपके रिजल्ट नहीं आएगी। अगर इसके रिजल्ट की डेट 15 जुलाई है तो मतलब है कि 15 जुलाई के बाद ही आपका यहाँ पे काउंसलिंग होगी, ठीक है। अगर यहाँ पर उससे पहले रिजल्ट आता है तब तो उसके बाद ही आपकी काउंसलिंग शुरू होगी। यानी अगर ये 15 जुलाई सही है तो 15 जुलाई के बाद काउंसलिंग होगी। लेकिन अब अगर किसी का डॉक्यूमेंट नहीं तैयार होगा तो उसको क्या करना है, अपने डॉक्यूमेंट को तैयार करवा लेना, एकदम प्रॉपर जो है समय मिल जाएगा, ठीक है। बाकी ऑफिशियल जो है अभी तक कोई भी अपडेट नहीं किया गया, वही न्यूज़ में जो है दिया गया है, उसी के आधार पर ही बताया जा रहा है। और वैसे भी आज आपकी काउंसलिंग शुरू नहीं हुई तो मतलब जो आपका न्यूज़ में दे रखा है वो कहीं ना कहीं सही है, इसी वजह से जो है आज काउंसलिंग स्टार्ट नहीं की गई है। मेन वजह यही हो सकती है। तो आपको अभी भी अगर किसी का कोई भी डॉक्यूमेंट हो जो नहीं बन पाया हुआ, जैसे कि गैप हो गया है, तो आपको गैप सर्टिफिकेट, जिसको आप जो कहते हैं गैपिंग सर्टिफिकेट, गैपिंग सर्टिफिकेट जो आप बोलते हैं वही होता है आपका एफिडेविट, वही होता है आपका एफिडेविट, ठीक है। तो आप गैपिंग सर्टिफिकेट या आप बोले तो एफिडेविट, इस चीज़ को अभी तक नहीं बनवाए हो तो इसको बनवा लीजिएगा। ये बनवाना उनके लिए है जो आपका यहाँ पर 2022 के बजाय 2021 में क्वालिफाई किए हों, 2020 में क्वालिफाई हों, यानी जिनके जो है एक साल या दो साल तीन साल जिनके भी गैप हो चुके हैं उनको ये चीज़ें बनवानी है। तो बाकी जो 2022 में ही क्वालिफाई किए हैं उन्हें परेशान नहीं होना है, क्योंकि उनको जो है अभी तीन महीने से ज़्यादा की गैपिंग नहीं हुई है, इस वजह से उन्हें क्या है कि नहीं बनवाना है। जिनकी भी गैपिंग ज़्यादा है उन्हें केवल बनवाना है। बाकी अदर आपके और जो डॉक्यूमेंट्स हो, अगर कोई भी आपका डॉक्यूमेंट मिसिंग हो या आपके पास अभी अवेलेबल नहीं हो तो आप घर से उसको ले लें, ठीक है। और बाकी कोई दिक्कत हो तो उसको आप कमेंट करेंगे, उसका आपको रिप्लाई कर दिया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक देखते रहेंगे, नेक्स्ट अपडेट के साथ मिलेंगे, तब तक देखते रहेंगे final exam with Ashish sir. Thank you.